हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Bangladesh में हालात तेजी से बदल रहे हैं। अभी कुछ ही दिन पहले जिस तरीके से बांग्लादेश के विद्यार्थियों के द्वारा सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किए गए, आरक्षण का विरोध किया गया, इस पूरे मामले को लेकर के मैंने एक वीडियो भी बनाया था जिसमें मैंने इस पूरे मामले की विस्तार से चर्चा की थी। लेकिन वर्तमान में जिस परिस्थिति में बांग्लादेश की स्थिति हम लोग देख रहे हैं, वैसे में भारत के द्वारा क्या कुछ स्टैंड लिए जाने की संभावना है, क्या कुछ भारत के मन में चल रहा है, इसके बारे में हम लोग आज की इस विशेष चर्चा में बातचीत करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि भारत के विदेश मंत्रालय के स्तर पर इस पूरे मामले को लेकर के जो टिप्पणी की गई है उसमें यह कहा जा रहा है कि ये बांग्लादेश का अंदरूनी मामला है, इंटरनल मैटर है, और इसलिए हम इसमें एज सच कोई भी निरर्थक हस्तक्षेप नहीं करेंगे। लेकिन भारत की एक दूसरी चिंता है जिसको हमें समझने की ज़रूरत है। लेकिन इसमें और आगे बातचीत करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको ये देना चाहूँगा कि अभी ग्रेट लर्निंग सेल के तहत आपको एक विशेष ऑफर मिल रहा है। किसके अंतर्गत? तो P2I बैच में एडमिशन लेने के संदर्भ में। और इस लिहाज से यह जो बैच है अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि 22 जुलाई तक इसमें एक खास ऑफर चल रहा है और इसमें तमाम सुविधाएं आपको मिल रही हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण सुविधा यह है कि यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं और आप पीटी 2025 को क्वालिफाई करते हैं तो आपकी जो संपूर्ण फी है वो वापस कर दी जाएगी और बाकी आपकी शेष तैयारी पूरी तरीके से निःशुल्क करवाई जाएगी। इस कोर्स के अंतर्गत कई सारी तमाम सुविधाएं हैं, जैसे कि लाइव क्लासेस की सुविधा, डेली आंसर राइटिंग की सुविधा, मेंटरशिप की सुविधा, वीकली रिवीजन टेस्ट की सुविधा, ये सारी सुविधाएं, ज्ञानवाणी सेशंस आदि, ये सारी सुविधाएं आपको मिल रही हैं। और इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आप केवल दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल कीजिए। इसके तहत आपको मात्र चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में यह P2I बैच आपको आसानी से मिल सकता है। ध्यान रखिएगा कि 22 जुलाई तक ही इसमें जो यह ऑफर है वैलिड है। आइए अब हम लोग आगे की जो गतिविधियां हैं उसके बारे में बातचीत करें। दोस्तों यहां पर ध्यान रखिएगा कि मैंने अभी आपसे चर्चा की कि भारत के विदेश मंत्रालय के स्तर पर यह टिप्पणी की गई है कि यह बांग्लादेश का अंदरूनी मामला है, इंटरनल मैटर है, हम इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। अब देखो इस बात को थोड़ा सा समझो कि आखिर ये क्या कुछ कहना चाहता है। आप इसको एक उदाहरण से समझो कि मान लीजिए कि आपके मोहल्ले में एक तरफ आप रह रहे हैं और रोड के दूसरी तरफ आपका एक पड़ोसी रह रहा है। ठीक है जी, ये आपका घर है और ये आपके पड़ोसी का घर है।
अब आपके पड़ोसी के घर में कोई उठापटक की स्थिति बनी हुई है, चीख चिल्लाहट की स्थिति बनी हुई है, तो आप इसमें ये नहीं चाहेंगे कि हम इनके इंटरनल मैटर में कोई दखलंदाजी करें, ठीक है। हम इसलिए नहीं चाहेंगे क्योंकि आपको यह भय लग सकता है कि कल को यदि हमारे यहाँ पर एज सच मान लो कुछ हो जाए तो फिर ये भी दखलंदाजी कर सकता है और इससे हमारा जो, हमारी जो संप्रभुता है इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लग सकता है। दूसरा ये कि यदि हम इसके मामले में दखलंदाजी करेंगे तो ये इसका अंदरूनी मामला नहीं रह जाएगा, बल्कि ये बाहरी मामला आ जाएगा और ये जो बाहरी मामला है यह सही नहीं होगा फिर, है ना। इसमें बाकी के जो देश हैं वो भी इंटरफेयर कर सकते हैं, गेटिंग इट। तो यहां पर इस लिहाज से भारत ने यह कहा कि हम इसमें एज सच कोई अंदरूनी मामला होने के कारण हस्तक्षेप नहीं करेंगे। लेकिन अब यहां पर एक दूसरा एंगल यह है कि ठीक है साहब, जब हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे तब तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन अब मान लो कि आपके भाई, आपका बेटा, आपका कोई रिश्तेदार आपके इस पड़ोसी के यहां गया हुआ है, दो तीन दिन से वो वहीं पर रुका हुआ है, मान लीजिए, सपोज कर लीजिए, तो ऐसे में आपको चिंता होगी या नहीं होगी? बिल्कुल चिंता होगी। आपको लगेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि इनकी आपस की लड़ाई में और मेरा जो अपना है उसी के माथे पर डंडा बज जाए, उन्हीं का सिर कोई फोड़ दे। It may be possible. आप बिल्कुल चाहेंगे कि ऐसे में आप उनको वापस अपने घर बुला लें। तो कुछ ऐसे ही स्थिति वर्तमान में भारत के संदर्भ में भी देखी जा रही है कि भारत भी भारतीय और भारत के जो भी विद्यार्थी बांग्लादेश में रह रहे थे उनको वापस लाने की कोशिश कर रही है और इसी संदर्भ में आज की यह चर्चा अपने आप में महत्वपूर्ण हो जा रही है। लेकिन यहाँ पर एक जो अन्य महत्वपूर्ण पक्ष है उसे भी ध्यान देने की जरूरत है। दोस्तों, जब मैंने आपसे ये कहा कि भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ से टिप्पणी आई कि बांग्लादेश का ये अंदरूनी मामला है, तो ध्यान दीजिएगा कि 2022 में भारत में एक इशू बहुत ही विस्तारित हो चुका था और वो इशू क्या था? भारत में एक महिला है नुपुर शर्मा जी, और नुपुर शर्मा जी के द्वारा प्रोफेट मोहम्मद यानी मोहम्मद साहब जी के विरोध में कुछ टीका टिप्पणी कर दी गई थी और इस पूरे मामले में मुस्लिम जगत में, मुस्लिम देशों में एक हिंसा की स्थिति पैदा कर दी थी, एक आक्रोश की स्थिति पैदा कर दी थी और बांग्लादेश में भी इस मामले के कारण एक उठापटक की स्थिति देखी गई थी। लेकिन ध्यान रखिएगा कि उस समय बांग्लादेश की सरकार किसकी थी? तो वर्तमान में जो शेख हसीना जी बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं, इन्हीं की सरकार उस समय भी थी और उस समय बांग्लादेश के मंत्री महोदय ने यह कहा था कि जो यह आक्रोश की स्थिति देखी जा रही है भारत में, वह भारत का अंदरूनी मामला है, हम इसमें एज सच कोई भी राजकीय स्तर पर टीका टिप्पणी नहीं करेंगे। और बांग्लादेश में इस मामले को लेकर के जो भी उठापटक किया जा रहा है ये कट्टरपंथी संगठनों के द्वारा किया जा रहा है, हम इसका बहिष्कार करते हैं। इस तरीके की बातें 2022 में की गई थी और कुछ वैसे ही बातें इस समय भारत के द्वारा भी की जा रही हैं कि भारत भी बांग्लादेश में इस तरीके की स्थिति में ये कह रहा है कि ये बांग्लादेश का अपना अंदरूनी मामला है। अब आप इस बात को समझिए कि बांग्लादेश और भारत दोनों ही अपने अपने स्तर पर इस खास स्टैंड पर काबिज हैं और ये नहीं चाहते हैं कि हम आपस में किसी भी स्तर पर कोई मतभेद की स्थिति में आए और दोनों ही अपने अपने स्तर पर इस विदेश नीति को फॉलो कर रहे हैं कि हम भाई एक दूसरे के अंदरूनी मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। यहां पर यह बात एकदम क्लैरिटी के साथ दिख रही है। अब यहां पर सवाल यह उठता है कि ठीक है, भारत के द्वारा यह तो कह दिया गया कि हम कोई भी अंदरूनी मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, लेकिन वही जो दूसरी बात है कि भाई आपका जो रिश्तेदार है वो वहां पर विराजमान है तो उसके सिर फूटने की भी संभावना है, ऐसे में आप क्या कीजिएगा। यहां पर दोस्तों ध्यान रखिएगा कि बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा साझा होती है, सबसे लंबी भूसीमा इनफैक्ट चार हजार छियानवे किलोमीटर की, ठीक है जी। अब यहां पर ध्यान रखिएगा कि जो भारत के महत्वपूर्ण राज्य हैं उनमें पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, है ना, इन सभी के साथ और असम, इन पांच राज्यों के साथ में जो बांग्लादेश की सीमा है ये साझा होती है। ये ध्यान रखिएगा, एग्जामिनेशन में इस तरीके से सवाल पूछा भी जाता है कि कौन-कौन से राज्यों से सीमा साझा होती है। अब मैं यहां पर थोड़ा सा और विस्तार से बता देना चाहूंगा कि बांग्लादेश के साथ में जब हम लोग देखते हैं कि चार हजार छियानवे किलोमीटर या कहीं-कहीं पर चार हजार संतानवे किलोमीटर भी लिखा रहता है, तो ये जो सीमा साझा हो रही है इसमें सबसे ज्यादा सीमा साझा किस राज्य से होती है, तो पश्चिम बंगाल, देन आफ्टर त्रिपुरा, इसके बाद मेघालय, असम और मिजोरम। इस घटते ऑर्डर में जो बांग्लादेश की सीमा है इन राज्यों के साथ साझा होती है। एग्जामिनेशन में मान लो कभी सवाल पूछ दे तो आपको ध्यान रखना है कि घटते ऑर्डर में यह है, सबसे अधिक जो सीमा है वो पश्चिम बंगाल के साथ साझा होती है। और इसी कारण से भारत को सावधान होने की जरूरत है कि बांग्लादेश में जो वर्तमान में प्रदर्शन हो रहे हैं उस प्रदर्शन का जो प्रभाव है वो हमारे सीमावर्ती राज्यों पर न पड़े और साथ ही हम ये भी कोशिश करें कि जो भी हमारे विद्यार्थी, जो भी भारतीय वहाँ पर किसी भी वजह से हैं, उनको हम सुरक्षित वापस बुलाएं।
और इसी मद्देनजर भारत सरकार के द्वारा कुछ गतिविधियां अपनाई गई हैं, जैसे कि जो महत्वपूर्ण सीमावर्ती बॉर्डर हैं, चेक पोस्ट हैं, वहां पर यह एहतियात बरता गया है कि जो भी भारतीय आना चाहें इन बॉर्डर्स के माध्यम से, इन चेक पोस्ट के माध्यम से वो भारत आ सकते हैं ताकि उनकी सुरक्षा हो सके। यहां पर दोस्तों ध्यान रखिएगा कि इन चेक पोस्ट में Gede Darshana check post, Benapole Petrapole check post और अखौरा अगरतला चेक पोस्ट को लगातार ओपन किया गया है ताकि किसी भी स्तर पर भारतीयों को भारत में प्रवेश करने में एज सच कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े। तो यहां पर भारत के द्वारा ये सब कुछ स्टैंड लिए गए हैं। और साथ ही यहां पर यह भी समाचार आ रहा है कि बांग्लादेश में जो भी भूटान के निवासी या फिर नेपाल के निवासी रह रहे हैं वो भी भारत की इन चेक पोस्ट से होते हुए अपने अपने देश जा सकते हैं। भारत ने इतनी सहूलियत दे दी है जो निश्चित तौर पर काबिल तारीफ है, है ना। तो यहाँ पर इस पूरे मामले को जो हम लोगों ने देखा उससे यह क्लैरिटी हो रही है कि किस तरीके से भारत के द्वारा यहाँ पर कुछ अपने स्तर पर स्टैंड लिया गया है, भारत ने अपना क्या मंतव्य रखा है ये मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर एक तस्वीर भी सामने आ रही है, पीटीआई यानी कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के द्वारा ये तस्वीर भी रिलीज की गई है, जिसमें भारत में जो भी विद्यार्थी आ रहे हैं उनसे चेक किया जा रहा है कि भाई वो सही में वैध ही है ना, ऐसा ना हो कि भाई कोई दूसरा घुसपैठिया आ जाए, है ना। ये भी तो एक डर है ऐसे में कि भाई वहां पर तो पूरा माहौल गर्म है, वहां पर तो पूरा प्रदर्शन हो रहा है, ऐसा ना हो कि उस प्रदर्शन की आग भारत के सीमावर्ती राज्यों में भी घुस जाए। और इसलिए यहाँ पर जो भी चेक पोस्ट पर सैनिक तैनात हैं उनके द्वारा बहुत बेहतर तरीके से निरीक्षण करके और जो भी भारतीय हैं उनको अंदर प्रवेश किया जा रहा है ताकि उनको कोई दिक्कत ना हो। तो ये सारी गतिविधियां यहाँ पर अपनाई जा रही हैं। ठीक है जी। तो इस तरीके से आपने समझा कि भारत के द्वारा बांग्लादेश में वर्तमान स्थिति को लेकर के क्या कुछ स्टैंड लिए जा रहे हैं। आज की चर्चा इतने तक ही सीमित रखते हैं। साथ ही एक बार फिर से मैं आपको बता देना चाहूंगा कि जो P2I बैच है, P2I बैच की शुरुआत हो चुकी है 18 जुलाई से 22 जुलाई तक इसमें एडमिशन की अंतिम तिथि है। ग्रेट लर्निंग सेल के तहत आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही कम फी में, चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मेरे कोड का इस्तेमाल करके, और ये भी जो फी है आपको वापस कर दी जाएगी यदि आप पीटी 2025 को क्वालिफाई करते हैं। ठीक है जी, मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ किसी और महत्वपूर्ण चर्चा में। अपना ख्याल रखिए, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.